Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में। आपको बताएँ तो मौसम विभाग की तरफ से देश के कई बड़े हिस्सों में एक हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, जो कि भयंकर और भीषण तूफान की आशंका को लेकर जारी किया गया है। और मौसम विभाग ने आप सभी को चेताया भी है कि सात से बारह जून तक देश के कई बड़े क्षेत्र तूफान की चपेट में आ सकते हैं और भारत में भयावह तूफान आ सकता है, यानी कि कुदरत का सबसे बड़ा कहर हो सकता है। ये मौसम विभाग की तरफ से आप सभी को चेतावनी मिली है और इसी चेतावनी के तहत आप सभी को हाई अलर्ट के तहत सावधान किया गया है। तो अभी आपको इसी के बारे में जानकारी दी जाएगी और आपको बताया जाएगा कि कहां-कहां पर मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है और कहां-कहां पर हाई अलर्ट जारी किया है और कहां-कहां पर भयंकर तूफान आ सकता है। तो आपको पूरी की पूरी जानकारी दी जाएगी मौसम विभाग की तरफ से जो निकल के आई है वह। तो आप वीडियो भी पूरा का पूरा ध्यान पूरा लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको एक एक जानकारी सही व सटीक तरीके से प्राप्त हो सके और आप जान सके कि कहाँ कहाँ पर तूफान आएगा। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि यदि आप कोई भी जानकारी मौसम विभाग जुड़ी प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबाना है। और जैसे आप सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आएगा एक घंटी का निशान, उसको आपको जरूर दबाना है ताकि आपको मौसम विभाग जुड़ी हर जानकारी सबसे पहले देखने को मिल जाए और आप हर जानकारी को प्राप्त करके सबसे पहले सावधान भी हो सके। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को अपना सपोर्ट जरूर दीजिए, जिसके लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा। लाइक करने से आपका सपोर्ट वीडियो को मिल जाएगा और शेयर करने से आपके भाई बहन मित्र जो भी अवश्य को प्राप्त कर पाएंगे। इसलिए आप वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिए ताकि जो है ये जानकारी आगे से आगे पहुंचे और आपके भाई बहन मित्र भी सावधान हो सके इस वीडियो को प्राप्त करके। तो चलिए अब बात करते हैं मौसम विभाग की जानकारी के बारे में। तो मौसम विभाग की तरफ से सात से बारह जून तक भयंकर तूफान आने की आशंका बताई गई है और एक बहुत ही बड़ी चेतावनी के तहत आप सभी को सावधान भी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं कहां कहां पर चेतावनी दी गई है मौसम विभाग की तरफ से तूफान को लेकर और कहां कहां पर भयंकर तूफान का हाई अलर्ट भी जारी किया गया है। तो चलिए देखते हैं पूरी की पूरी मौसम विभाग की जानकारी। तो मौसम विभाग की तरफ से उत्तराखंड के लिए सबसे बड़ा अलर्ट जारी किया गया है और मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है कि बारिश के साथ 10 जून तक ओले गिरते रहेंगे उत्तराखंड के कई बड़े हिस्सों में। यह मौसम विभाग की चेतावनी देखने को मिली है और मौसम विभाग ने 10 जून तक बड़े-बड़े इलाकों को सावधान किया है उत्तराखंड में। तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से उत्तराखंड के इलाके जहां पर तूफान आ सकता है 10 जून तक।
तो आपको बताया तो मौसम विभाग ने कहा कि गढ़वाल क्षेत्र के कई हिस्सों में गुरुवार को आंधी बारिश हो चुकी है, लेकिन आगे भी 10 जून तक ऐसे ही रहेंगे गढ़वाल के क्षेत्र के हिस्से। आपको बताएँ तो मौसम विभाग की तरफ से ये कहा गया है कि देहरादून, मसूरी, ऋषिकेश और पौड़ी में जो बारिशें हो रही है रुक रुक वह कर आगे भी ऐसी होती रहेंगी और साथ में ओलावृष्टि भी देखने को मिल जाएगी। ये मौसम विभाग की तरफ से चेतावनी दस जून तक देखने को मिली है और मौसम विभाग ने कहा है कि इससे तापमान में गिरावट दर्ज हर हर वक्त की जाएगी। ये मौसम विभाग की बड़ी अपडेट उत्तराखंड राज्य के लिए निकल के आई है। मौसम विभाग ने कहा है कि ऋषिकेश के पास तपोवन और तीन धारा जैसे स्थानों पर भी जो है ओले गिर सकते हैं दस जून तक। ये मौसम विभाग की बड़ी अपडेट जो है उत्तराखंड राज्य के लिए निकल के आई है और कहा गया है कि देहरादून, मसूरी, ऋषिकेश और पौड़ी समेत ऋषिकेश के आसपास के जो क्षेत्र है वहां पर भयंकर बारिश और ओलावृष्टि हो सकती है। तो ये मौसम विभाग की बड़ी अपडेट उत्तराखंड राज्य के लिए निकल के आ चुकी है। अब हम बात करते हैं राजस्थान के मौसम विभाग की राजस्थान में मौसम विभाग क्या कह रहा है और राजस्थान में किस प्रकार से आंधी बारिश की चेतावनी देखने को मिली है लोगों के लिए। तो मौसम विभाग की तरफ से यह कहा गया है राजस्थान के लिए कि अगले 24 घंटों में कई जिलों में हो सकती है 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती है और वहीं धूल भरी आंधी भी चल सकती है, यानी संभावना बताई गई है। और मौसम विभाग की तरफ से यह भी आशंका बताई गई है कि पूरी राजस्थान के 19 जिलों में 7-8 जून को जो है भयंकर बारिश हो सकती है, भयंकर तूफान आ सकता है, जिस कारण वहां पर रेड अलर्ट भी जारी किया गया है। तो यानी कि लाल रंग का अलर्ट जारी किया गया है उन्नीस जिलों में राजस्थान के, और कहा गया है कि राजस्थान के उन्नीस जिलों में अगले 24 घंटे बेहद ही खतरनाक हो सकते हैं, बेहद ही भयंकर हो सकते हैं। ये मौसम विभाग की अपडेट राजस्थान के लिए निकल के आई है। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में यह कहा जा रहा है कि कहर हो सकता है कुदरत का, क्योंकि जिस प्रकार गुरुवार को कई जान माल का नुकसान हुआ है, उसी प्रकार शुक्रवार और शनिवार को भी जान माल और रविवार को भी जनहानि की आशंका बताई गई है मौसम विभाग के द्वारा। और कहा गया है कि उत्तर प्रदेश के अधिकतर पश्चिमी इलाके चपेट में रह सकते हैं भयंकर तूफान की और कई जगहों पर ओलावृष्टि और साथ में भयंकर बारिश भी हो सकती है। यह मौसम विभाग की तरफ से, आईएमडी की तरफ से बड़ी अपडेट निकल के आई है। और वहीं गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के बड़े बड़े क्षेत्रों में गर्मी का कहर जारी रहेगा। तो यह है मौसम विभाग की महत्वपूर्ण जानकारी। बताया जा रहा है कि अधिकतर राज्य लू की चपेट में रहेंगे, कहीं पर लू से मिलेगी राहत, लेकिन कुदरत का भी कहर रहेगा, ओलावृष्टि, भयंकर बारिश और तूफान के रूप में। तो ये थी मौसम विभाग की बड़ी अपडेट जो कि आप सभी के लिए निकल के आई थी। और कहा गया इस अपडेट के तहत कि आप सभी लोग सावधान रहिएगा जो है कुल मिलाकर सात जून तक, क्योंकि जो है 12 जून तक और 12 जून तक, क्योंकि 12 जून तक देश के कई बड़े क्षेत्रों में भयंकर तूफान आ सकता है। तो ये थी आज सबसे बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी जो कि आप सभी के लिए निकल के आई थी। यदि आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए, जरा इस वीडियो को शेयर भी अवश्य कीजिए ताकि ये जानकारी आगे से आगे पहुंचे और सभी को ये जानकारी मिल सके। दोस्तों इस वीडियो में बस नहीं था, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। और मैं फिर से कहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करिए ताकि आपको हर जानकारी मौसम विभाग से जुड़ी सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।